तो चलिए फ्रेंड, जानते हैं कैसे जोड़े अपने टूटे हुए दांत को, यानी कि जो दांत आपका आधा टूट गया है उसे कैसे जोड़ेंगे। अगर आपका दांत टूट गया है तो आपको सबसे पहले टूटे हुए दांत को जड़ से नहीं बल्कि नीचे से पकड़ना है, लेकिन आपको दांत को बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है। दांत को नीचे की ओर से पकड़ें और सही ढंग से टूटे हुए दांत के हिस्से में इस तरह जोड़ें कि उसकी जड़ मसूड़े के अंदर अच्छे से फिट हो जाए। अगर आपके दांत का निचला हिस्सा थोड़ा टूटा भी है तो अधूरे दांत को जोड़ना नकली दांत लगवाने से बेटर है। और अगर आप दांत को सही तरह से खुद से ना जोड़ पाएँ तो सीधी सी बात है, आप डेंटिस्ट के पास जाएं, तुरंत जाएं, क्योंकि अधूरे दांत को सही और पूरा आकार देना डेंटिस्ट के लिए सबसे ज़्यादा आसान होता है। और एक बात और, इस बात का ख्याल सबसे ज़्यादा रखें कि आपका जो दांत टूटा हुआ है वो गीला ही रहे। अगर दांत 30 मिनट से अधिक समय तक सूखा रह जाता है तो उसके वापस से जुड़ने की क्षमता जो होती है वो कम होती चली जाती है। इसीलिए अगर आपके दांत नहीं जुड़ पा रहा है, यानी कि आप दांत को नहीं जोड़ पा रहे हो, तो उसे दूध या खारे पानी में भिगो दें। हाँ, दोनों में से दूध आपके लिए बेहतरीन विकल्प है, लेकिन अगर आपके पास उस वक्त दूध भी नहीं है तो दांत को मुंह के अंदर रख लें। बस इस बात का ख्याल रखें कि उसे आप निगल ना जाएं। और इसके अलावा आपको छः घंटे के भीतर ही डेंटिस्ट के पास जाना चाहिए, क्योंकि डेंटिस्ट उस दांत को अच्छे से वापस से फिट कर सकता है। तो इस तरीके से आप अपने आधे टूटे हुए दांत को जोड़ सकते हैं।